हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल IAS Hindi में स्वागत है। और आज से हम मेनली जो है अपना ये CURRENT AFFAIR सेक्शन स्टार्ट कर रहे हैं, जो मेनली जो है सभी एग्जामों के लिए है। मतलब आपके दिमाग में ये नहीं आना चाहिए कि हम हम जो पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, वो क्या पता किस एग्जाम के लिए हो। तो ये मेनली यूपीएससी टारगेट करके पढ़ाया जा रहा है और साथ ही साथ जितने भी स्टेट PCS एग्जाम है, क्योंकि ये फैक्ट बेस्ड नॉलेज और जितना भी कॉन्सेप्ट बन के नॉलेज है एग्जाम्स के ओरिएंटेड न्यूज़ का, वो सब यहाँ बताया जाएगा। तो मतलब ये ऐसा नहीं है कि आपको जो लगेगा कि ये किसी एक एग्ज़ाम को पर्टिकुलर करके है, तो ये मेनली सभी लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो ये यूपी यूपीएससी हो गया, UPPSC हो गया, मेन BPSC हो गया, SSC हो गया, सारे एग्जामों के लिए एक साथ बनाया गया है। और इसमें आपको करना क्या है कि अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आपको ये टेलीग्राम लिंक पे ज्वाइन होना है। कुछ नहीं करना है, आपको टेलीग्राम में सर्च मेनू में ये टाइप करना है, जिससे आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाएंगे। यहाँ लिखा है T dot M E slash I S Hindi सोलह बारह, ठीक है, वन सिक्स वन टू, ठीक। इससे आप हमारे टेलीग्राम चैनल जुड़ जाएंगे और रेगुलर आपको CURRENT AFFAIR पीडीएफ मिलती रहेगी। और ये हैंड रिटन नोट्स में है ताकि आपको पढ़ने में और आसान रहेगा। आज ये हम स्टार्ट कर रहे हैं फर्स्ट जनवरी से, और सभी को हैप्पी न्यू ईयर विश करते हैं करने के साथ अपना ये नया कार्यक्रम आज स्टार्ट करते हैं। चलिए देखिए, पहले स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक है, पहला पॉइंट है, प्रधानमंत्री जी द्वारा एक डाक टिकट लॉन्च किया गया है, ठीक है। ये किसके ऊपर किया गया है? तो ये महाराजा सुहेल देव के ऊपर। ये कौन है? ये उत्तर प्रदेश के बहराइच एक जगह है, वहाँ पासी समुदाय के राजा थे ये पहले, ठीक है। तो आप इसे एक तरह से वोट बैंक पॉलिटिक्स भी कह सकते हैं कि वोट बैंक पॉलिटिक्स के हिसाब से इसको लॉन्च किया गया है। अब इनके ऊपर क्रेडिट दी गई है। तो ये कहाँ है महाराजा सुहेल देव? ये बहराइच उत्तर प्रदेश के। तो यूपी के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, तो ये यूपीएससी टारगेट करके एग्जाम बन रहा है और BPSC, यूपीएससी, BPSC सारे एग्जाम के लिए एक साथ है, तो इसको अलग अलग ना पढ़ें, सब लोगों के लिए सेम कोर्स है। डेली वीडियो आपसे डेली आएंगे CURRENT AFFAIRS पे। नेक्स्ट है भारतीय विज्ञान कांग्रेस। आपको पता होगा तीन जनवरी से सात जनवरी के बीच स्टार्ट होने वाला है। तो ये कहाँ पे हो रहा है? एलपीयू पंजाब में, पंजाब यूनिवर्सिटी में, ठीक है। इसका मकसद क्या होता है आपको ये भी पता होना चाहिए कि साइंस कांग्रेस जो हो रही है इसका मकसद क्या होता है। तो इसका मकसद ये होता है कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के यूज़ के द्वारा जो हमारे हमारे आम जनों की जो समस्याएं होती हैं उनका सॉल्यूशन निकालना और इसका फ़ायदा निम्नतम समुदाय तक पहुंचाना, ठीक है। साइंस कांग्रेस, साइंस कांग्रेस आपने तो रट लिया कि साइंस कांग्रेस क्या होती है, कहाँ हो रही है, एलपीयू पंजाब में, लेकिन होती क्यों है वो भी तो आपको पता होना चाहिए। फैक्ट ही रटने से कुछ थोड़ी ना होता है। तो ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी के यूज़ से सॉल्यूशन निकालना, जो भी मतलब बेसिक्स प्रॉब्लम्स है उनका, और उसका फ़ायदा समाज के निम्नतम समुदाय तक पहुंचाना, ठीक है। अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये भी आपको रख लेना चाहिए कि ये दूसरी बार है जब ये पंजाब में पंजाब यूनिवर्सिटी के द्वारा आयोजित किया जा रहा है, ठीक। एक्स्ट्रा फैक्ट्स देखते हैं।
एक्स्ट्रा फैक्ट्स के तौर पे अगर हम देखें तो ये होता क्या है, इंडियन साइंस कांग्रेस मतलब जो हो रही है ये होती क्या है, तो ये क्या हुआ था कि 1914 से इसकी शुरुआत की गई थी और एक एसोसिएशन है इंडियन साइंस कांग्रेस एसोसिएशन, इसका निर्माण किया गया था 1914 से, और 1914 से इंडियन साइंस कांग्रेस का हर साल जनवरी के प्रथम सप्ताह में होता है, ठीक है, आयोजन होता है प्रधानमंत्री के द्वारा, ठीक। इसका मुख्यालय कहाँ पे है, तो इसका मुख्यालय कोलकाता में है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रट लीजिए इसको। और नेक्स्ट देखिए, दूसरा है कि अभी प्रधानमंत्री द्वारा Indian rice research institute in South Asian Asia regional centre खोला गया है, कि एक शाखा खोली गई है। कहाँ खोली गई है, तो ये खोली गई है वाराणसी में, ठीक। Indian rice research institute South Asia regional centre है, ठीक, इसे शॉर्ट में कहते हैं I R R I S A R C, ठीक है। तो इसका सेंटर कहाँ को गया है, वाराणसी में। अगर हम पूछें कि इसका I R R I South Asian region का जो है वो कहाँ पे है मुख्यालय, तो यह है फिलीपींस में, तो आपको पता होना चाहिए फिलीपींस में है। नेक्स्ट देखिए कि इसका कंपोनेंट क्या है, क्यों खोला गया है ये, क्या फ़ायदा है इसका। तो जो साइंस है या एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर जो राइस रिलेटेड साइंटिस्ट हैं उनको एडुकेट करेगा, एग्रीकल्चर के सेक्टर्स के जो लीडी-, लीडरशिप है, मतलब इंटरप्रेन्योर कह लीजिए या जो इनकी ब्रांडिंग है, जो इसमें एक तरह से रम चुके हैं इस क्षेत्र में, उनको जो है राइस के, की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से अवगत कराएगा, लेबोरेटरी स्टेब्लिश करेगा, और सा-, राइस में जितने भी न्यूट्रिशनल, मतलब जैसे जो भी आप फसल बो रहे हैं उसको और कैसे इन्हेंस कर सकते हैं ताकि वो आमजनों के लिए और स्वास्थ्यवर्धक हो जाए, उसके लिए भी सुझाव सुझाएगा, ठीक। तो आपको याद रखना है इसमें दो चीज़ कि एक वाराणसी में खोला गया है और ये कहाँ पे इसका मुख्यालय था, मुख्यालय था फिलीपींस में। नेक्स्ट देखिए, national gallery of modern art, ठीक है, तो national gallery of modern art खोली गई है, राष्ट्रीय, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय कहाँ खोला गया है, नई दिल्ली में। तो ये के द्वारा नहीं, सॉरी, के द्वारा डांडी यात्रा की प्रदर्शनी खोली गई है, ठीक। National gallery of modern art के द्वारा डांडी यात्रा पर एक प्रदर्शनी खोली गई है, तो ये आयोजित की गई है, कहाँ खोली गई है, नई दिल्ली में, ठीक। अब आपको पता होना चाहिए डांडी यात्रा कब हुई थी, तो ये हुई थी गांधी जी द्वारा 12 मार्च, मार्च 1930 में, ठीक। नेक्स्ट देखिए, किस राज्य सरकार के हॉस्पिटल का नाम गिनीज बुक में दर्ज किया गया है, तो ये तेलंगाना। क्यों किया गया है, क्योंकि इन्होंने कैंसर के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए एक, एक दिन का विशेष कार्यक्रम आयोजित किया था। कैंसर के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए एक दिन का विशेष कार्यक्रम आयोजित किया था, तो इसीलिए ये गिनीज बुक में दर्ज किया गया है। नेक्स्ट देखिए, किस आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर किसे आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर चुना गया है, तो स्मृति मंधाना को, ठीक। नेक्स्ट देखिए, किस राज्य के उज्ज्वला सैनिटरी नैपकिन इकाइयों की शुरुआत की है, तो उड़ीसा द्वारा।
नेक्स्ट देखिए, प्रधानमंत्री मोदी ने अंडमान निकोबार के कितने द्वीपों का नाम बदला है? तो यह तीन, ठीक। क्या बदला है, कौन कौन से नाम है? रॉस द्वीप को बदल दिया गया है नेताजी सुभाष चंद्र बोस, नील द्वीप को बदल दिया गया है शहीद स्वीप द्वीप, और है हैवलॉक द्वीप है उसका नाम बदल दिया है स्वराज द्वीप। अब इसकी कहानी भी आपको पता होनी चाहिए। तो इसकी कहानी यह थी कि उन्नीस सौ तिरालीस में आज़ाद हिंद गवर्नमेंट की स्थापना की गई थी जापान में, ठीक, जापान में की गई थी। किसके द्वारा? नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। अब उस समय सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था, तो जापान ने अंडमान और निकोबार द्वीप पर राज्य करने के लिए कि नेता ये आज़ाद हिंद गवर्नमेंट को भेजा था। तो उस समय जो अंडमान शहीद अंडमान द्वीप था उसका नाम शहीद रख दिया गया था, और जो निकोबार द्वीप था उसका नाम स्वराज रख दिया गया था, ठीक। आप इन दोनों को भी चीज़ याद रखिए, इन दोनों को, ठीक है। शहीद और शहीद, शहीद अंडमान था और स्वराज निकोबार था। लेकिन फिर ब्रिटिश सत्ता जो है जो है फिर काबिज हुई सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, तो इसने फिर से नाम चेंज कर दिया। तो आप वर्तमान में इसके आज़ाद हिंद फौज के पचहत्तर साल हो गए थे, उसके उपलक्ष्य में मोदी जी ने डेढ़ सौ फीट का, वन फिफ्टी फीट का एक तो झंडा फहराया है, ठीक है। और इन तीन द्वीप का नाम चेंज कर दिया है। रॉस द्वीप को नेताजी सुभाष चंद्र बोस कर दिया है, नील द्वीप को शहीद स्वीप द्वीप कर दिया है, और हैवलॉक द्वीप को स्वराज द्वीप कर दिया। नेक्स्ट देखिए, बांग्लादेश की तीसरी बार प्रधान तीसरी बार प्रधानमंत्री बन रही है कौन? शेख हसीना, ठीक। ये प्रो इंडियंस हैं, ये इंडिया के फेवर के बारे में सोचती हैं। नेक्स्ट देखिए, किस राज्य सरकार ने एक नया आध्यात्मिक विभाग, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, धर्म आधारित है, एक नया आध्यात्मिक विभाग खोला है, तो ये मध्य प्रदेश, इसमें सभी धर्म को के प्रचार प्रसार के लिए कार्य किया जाएगा। नेक्स्ट देखिए, किसे स्वच्छ सर्वेक्षण 2018 में ठोस अवशिष्ट अवशेष प्रबंधन, ठीक, में बेस्ट कैपिटल सिटी के रूप में सम्मानित किया गया है, तो ये हैदराबाद। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये सब रख लीजिए, किसी भी एग्जाम से पूछा जाएगा डायरेक्ट। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में मुख्य सूचना आयुक्त कौन बनाया गया है? सुधीर भार्गव। पुस्तक early Indians the story of our ancestors where we came from का अनावरण किया है, तो ये टोनी जेसफ की किताब थी। ये किसके ऊपर है? आर्यंस। आर्यंस क्या है कि कहाँ से आए थे आर्यंस, इसके ऊपर है। Early Indians the story of our ancestors and where we came from. Next देखिए, महिलाओं की राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप के तीसरे संस्करण की शुरुआत कहाँ की गई है? कर्नाटक। मोस्ट इंपॉर्टेंट रख लीजिए, खेलों के लिए संदर्भ में पूछा जाएगा। तो महिलाओं की राष्ट्रीय मुक्के महिला मुक्केबाज कहाँ लड़ेंगी जाके? कर्नाटक में। अंतर्राष्ट्रीय ऊँट उत्सव, ऊँट से रिलेटेड कहाँ पे होगा? बीकानेर। जैसे सबको पता है राजस्थान में ऊँट ज़्यादा पाए जाते हैं, तो कहाँ पे है? बीकानेर में। महिला police volunteer, most important topic है। महिला पुलिस वॉलंटियर स्कीम को पूरे देश में लागू करने की मान्यता दे दी गई है। अब आपको पता होना चाहिए महिला पुलिस वॉलंटियर होते क्या हैं। तो ये क्या होते हैं कि जैसे मान लीजिए थाना है, ठीक है, तो थाना में जो पुलिस वर्क करती है वो तो काम करती ही है। अब इसके बाहर जो सिविल सोसाइटी में अगर कोई जो है जो जेंडर बेस्ड वो हो रहा है, वायलेंस हो रहा है, उसके बारे में पुलिस को बता के जो है पुलिस की सहायता करना चाहता है, तो उसी उसी महिला को महिला पुलिस कहते हैं, महिला पुलिस वॉलंटियर कहते हैं। इसकी कुछ योग्यताएं होती हैं, मतलब सब लोग तो बनेंगे नहीं, तो कुछ योग्यता होती है कि महिला का इक्कीस साल पूरा होना चाहिए, बारहवीं पास होना चाहिए और सेम जोग्राफिकल एरिया में रहना चाहिए, ठीक। अब इस स्कीम को सबसे पहले कहाँ लॉन्च किया गया था? तो ये हरियाणा में किया गया था, ठीक। नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है? तो ministry of women and child and ministry of home affairs का संयुक्त प्रयास है, ठीक, जेंडर बेस्ड वायलेंस को के खिलाफ और उसको कम करने के लिए, ठीक। तो ये आज हमारा CURRENT AFFAIRS वीडियो था, ये डे वन था और एक जनवरी से हमने ये नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया है। और अगर आपको ये पसंद हुआ है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और इसको मैक्सिमम अपने फ्रेंड्स को बताएं, क्योंकि ये सारे एग्जाम्स के लिए है, मतलब किसी एक एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है। आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं तो भी देखिए, BPSC के लिए है तो भी देखिए, सारे कंप्लीट हैं और आप मैक्सिमम बेनिफिट होंगे इस सीरीज़ से। Thank you friends, keep watching.